और इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा Azam Khan hundred percent UP में सबसे आगे रहेंगे, उनको नाम मिटाने वाला कोई अभी पैदा नहीं हुआ है।
फैक्ट्री वालों के लिए आने वाले टाइम पे उन्होंने इनकी सरकार ने बहुत काम करा था।
ये आज़म भाई की बात है कि जो पूरे शहर में ऐसा हो रहा है, ऐसे बहुत अच्छा, और अब तक ऐसा हो जाता कि जैसे सोनी गुड़िया।
तो DB Live की टीम इस वक्त मौजूद है Rampur में, जो Azam Khan साहब का गढ़ माना जाता है। नौ बार के विधायक हैं और मौजूदा वो यहाँ से कहें कि सांसद भी हैं, लेकिन फिलहाल जेल में है, लेकिन उसका कितना असर होगा ये भी हम बात करेंगे। Rampur के ही कुछ लोग मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे भी जान लेते हैं कि यहाँ का चुनावी मूड क्या है और कौन से ऐसे बड़े मुद्दे हैं जो इस बार यहाँ पर हावी रहने वाले हैं, और साथ ही साथ क्या यहाँ पर बदलाव भी देखने को मिल सकता है और बीजेपी के लिए कितनी बड़ी चुनौती। आ, क्या नाम है सर?
मेरा आफ्ताब खान।
आफ्ताब साहब, क्या लगता है Azam Khan साहब जेल में, लेकिन उसके बावजूद वो चुनावी मैदान में?
Azam Khan का यहाँ बहुत अच्छा असर है Rampur के अंदर, और जितना विकास इस सरकार में नहीं हुआ जितना समाजवादी सरकार में हुआ है। और Azam Khan ने ख़ास करके Rampur में लाइट, पानी की इतनी और अस्पताल की जितनी सुविधा दी है किसी सरकार ने नहीं दी है।
वो दिखाई देता है यहाँ पर, जब हम आ, Rampur में एंटर हुए तो हमें भी यहाँ पर विकास दिखाई दे रहा है और उनके किए गए काम भी।
जी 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 जी। और मेरे हिसाब से तो यहाँ समाजवादी जो है हंड्रेड परसेंट जीतना Azam Khan को चाहिए।
बिल्कुल आफ्ताब साहब, लेकिन आफ्ताब साहब यहाँ पर अभी फ़िलहाल आप बीजेपी की, की जो कैंडिडेट हैं या वो जिस तरह से उन्होंने मैदान में उतारा है आकाश सक्सेना को, तो क्या लगता है, क्योंकि वो खुद यहाँ से मौजूदा एमपी भी हैं Azam Khan साहब, लेकिन अब वो अपनी जो संसदीय सीट छोड़कर विधायकी का चुनाव लड़ रहे हैं, क्या देखते हैं इसके पीछे? क्या ये एक सोची सोची रणनीति है या सिर्फ बीजेपी के लिए यहाँ पर हार हराना है, इस मकसद से वो यहाँ पर अपनी संसदीय सीट छोड़कर विधायकी का चुनाव लड़ रहे हैं?
नहीं, ऐसी बात नहीं है। Azam Khan ने जब ये देखा यूपी की ये कंडीशन बहुत बुरी हो चुकी है, क्योंकि इनमें सेंटर में जाने से Azam Khan ने सेंटर की सीट को इस्तीफ़ा अपने दिल में सोच के अपने यूपी को बचाने के लिए, लड़ने के लिए, ताकत के लिए Rampur सीट से लड़े हैं। और इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा Azam Khan hundred percent UP में सबसे आगे रहेंगे, उनको नाम मिटाने वाला कोई अभी पैदा नहीं हुआ है।
आपको क्या लग रहा है?
जी, समाजवादी है यहाँ से तो, और आपको खुद दिख रहा होगा यहाँ का विकास, आप आए होंगे तो देखा होगा। तो यहाँ तो सिर्फ समाजवादी ही चलेगी। यहाँ बेरोज़गारी भी बहुत हो गई है और Azam Khan के टाइम में विकास बहुत हुआ है यहाँ पे, और आगे भी इंशाअल्लाह रहेगा। उनकी सरकार बनने जा रही है, आगे भी रहेगा।
जी चलिए, तो यहाँ पर तो अखिलेश आ रहे हैं, इन्होंने साफ कर दिया है। और Azam Khan, जी जी,
नहीं, ए, एक चीज़ और है, जब Azam Khan की सरकार थी, मिनिस्टर थे, यहाँ Azam Khan ने कोई दिल में हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई कोई फरेब नहीं करते हैं। और आप ये चीज़ देख लीजिए, अगर कोई ये कहता है Azam Khan जो है यहाँ हमारे यहाँ पुराना गंज है, सारी दुकानें ही रही, गंज हटा नहीं, बाकी सारी हट के वहाँ सब्जी मंडी चली गई। आज़म खान यहाँ कैसे प्यार करते हैं यह सबको मालूम है, बीजेपी वालों को ही मालूम है किसमें गए किसमें गए। और दूसरी चीज़ ये, आज़म खान की सरकार में जितनी नौकरियाँ अखिलेश ने और आज़म खान ने Rampur में भी अक्सर बैंकों में, <clears throat> इसमें आपका म्यूनिसिपैलिटी में, हर चीज़ में आज़म खान ने हर और अस्पताल में नौकरियाँ बहुत दिलाई हैं सबको, और भेदभाव उनके अंदर बिल्कुल नहीं है। और ये पूरी यूपी जानती है, पूरा इंडिया जानती
सिर्फ मुसलमानों का वोट मिलेगा या यहाँ पर जो दूसरे?
है। नहीं नहीं, ज़्यादातर उनको अभी देख लें, अगला इलेक्शन जो उनकी बीवी जीती थी, जहाँ से हमारे सक्सेना साहब हैं ज्वाला नगर, वहीं से लीड दे के जीती हैं। ये तो सब पूरे Rampur को मालूम है। तो वहाँ ज़्यादातर हिंदुओं की अक्सरियत है।
जी बिल्कुल, तो यहाँ पर आज़म खान साहब का भी बोलबाला है, चाहे वो यहाँ मौजूद ना हो, लेकिन फिर भी उनका असर देखा जा रहा है। आपका क्या नाम है?
हितेश कुमार भाटिया।
आ, तो हितेश, आपको क्या लग रहा है, कितने सहमत जो इन्होंने कहा कि यहाँ पर मुद्दे भी हैं लेकिन फिर भी आज़म खान है?
उन्होंने जो काम करा है बहुत बढ़िया करा है, क्योंकि पार्टी वालों के लिए आने वाले टाइम पे उन्होंने, इनकी सरकार ने बहुत काम करा था, ठेके रद्द करे थे, बहुत बढ़िया काम करा था, लेकिन गाड़ी भी बांटी थी, बहुत बढ़िया काम करा था। लेकिन जो बीजेपी है वो कर तो रही है वो भी, लेकिन कब तक करेगी ये नहीं कह सकते। उन्होंने कही अच्छे दिन आ रहे हैं, बेरोजगारी आई, नोटबंदी हुई, सब बंदी हुई, मुझे उम्मीद नहीं है क्या होगा, लेकिन इस सरकार ने बहुत बढ़िया काम करा था आने टाइम पे, और अब भी उम्मीद है ये काम करेगी, करेगी काम।
एक बात मैं आपसे और, और कहना चाहता हूँ, देखिए मैं एक चीज़ और कहना चाहता हूँ, हमारे ये कहा था गड्ढा मुफ्त कर देंगे, आप खुद देख लें।
चलिए आफ्ताब सर।
आप लोग मीडिया वाले दिखाते कब हैं, जैसे जैसे कहा था आप दिखाते ही कब हैं, पता नहीं क्यों डरते हैं ऐसा, ऊपर वाले से डरना चाहिए।
जी बिल्कुल। चलिए कुछ युवा भी हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे बात कर लेते हैं। क्या नाम है आपका?
इमरान अशरफी।
आ, इमरान, आ, क्या करते हैं आप?
पढ़ाई करता हूँ।
पढ़ाई कर, तो ये एक छात्र हैं, आ, कौन सी क्लास में?
क्लास मैंने मदरसे में पढ़ता हूँ।
अच्छा, मदरसे में पढ़ते हैं। आ, तो आपके यहाँ पे इस बार आप वोट डालने जा रहे हैं या नहीं?
वोट अभी आए नहीं है।
अच्छा, अभी आपका वोट नहीं बना है, तो ये इन, ये अभी मतदान नहीं करेंगे, लेकिन एक छात्र ज़रूर हैं, मदरसे में पढ़ते हैं, तो इनके घर में और भी परिवार में जो लोग होंगे वो ज़रूर वोट डालेंगे। क्या आपके परिवार में आ, क्या वाकई में यहाँ पर आज़म खान साहब को लेकर
जी जी हाँ जी आज़म खान साहब को जीतेंगे इंशाअल्लाह वो वोट भी उन्हीं हमारे घर का वोट भी उन्हें पड़ेगा।
जी
जी मेरा राशन कार्ड तक का नहीं बन पा रही है, दो साल से मैं चक्कर काट रहा हूँ तहसीलों के। यही बताया जाए ये बाबू नहीं मिलेंगे, वो बाबू नहीं है, फिर आएंगे तब होगा काम।
तो दिक्कतें हैं, समस्याएं हैं, और लेकिन उसके हाँ जी जी, तो यहाँ पर उसके बावजूद चाहते हैं कि बदलाव हो और आज़म खान आए और फिर वो जो पहले लोगों के लिए उन्होंने काम किया उसी तरह के काम वो फिर करें।
तो ऑनलाइन मन बहुत समस्याएं बहुत हैं हम लोग।
और जनता के बीच आपने सुना, उन्होंने कहा कि एक मसीहा की तरह हैं, उन्हें कोई हराने वाला नहीं। आप, आप, आपको क्या लगता है कि यहाँ पर इस बार वाकई में आज़म खान ही आ रहे हैं?
आज़म खान ही आएंगे बहन, उनसे अलावा कोई नहीं आएगा।
नाम क्या आपका?
इस्लाम
इस्लाम क्या करते हैं आप?
का बड़ा काम करते हैं हम तो।
जी
हाँ, उनसे हटके कोई नहीं आएगा यहाँ पे। आजमगढ़ है तो गढ़ ही रहेगा ये।
हाँ, आजमगढ़ है। और मैं तो जितना वोट डालेंगे उतना खाना भी नहीं खाना, बिस्मिल्लाह पढ़ के वोट डालना, बाद में खाना खाना है। आजम भाई यहाँ पे है मेरे। ये आजम भाई की बात है कि जो पूरे शहर में ऐसा हो रहा है, ऐसे बहुत अच्छा, और अब तक ऐसा हो जाता कि जैसे सोनी गुड़िया, अगर वो यहाँ पे होते तो, उनकी सरकार होती तो। उन जैसा आदमी तो कोई है ही ना नेताओं में जैसे वो है, ना हिंदू ना मुस्लिम, किसी उसे वो नहीं करते हैं, सबको एक साथ समझते हैं बहन, वो सबको साथ लेके। पहले कोर्स में दो तीन किताबें बदली जा करती थी, अब तो पूरा कोर्स बदल रहे हैं ये लोग। ये सरकार है कि कंगाल कर दिया इन लोगों ने, तो बहुत बुरा हाल है इस सरकार का।
यूपी विधानसभा चुनाव 2022 के दूसरे चरण के लिए 9 जिलों की 55 सीटों पर वोटिंग होगी और जो 9 जिले हैं उनमें से एक रामपुर जिला भी है। Rampur में 5 विधानसभा सीटें हैं और इन 5 विधानसभा सीटों पर 14 फरवरी को वोट डाले जाएंगे और जहां पर जो नतीजे हैं वो 10 मार्च को सबके सामने होंगे। लेकिन ये Azam Khan का गढ़ है और हम रामपुर सिटी में इस वक्त मौजूद हैं और यहां पर उनके किले को कौन भेद पाता है ये तो 10 मार्च को साफ हो पाएगा। लेकिन यहां पर ये कहा जा रहा है कि Azam Khan को हराना, अ, नामुमकिन ही नहीं, काफ़ी मुश्किल है। लेकिन फिर भी बीजेपी यहाँ पर, अ, एनडीए के साथ उन्होंने गठबंधन किया है, जहां से यहां पर उन, उनका कैंडिडेट भी उतरा है। तो यहां पर कहे कि जो पूरा जो मुकाबला है वो सिर्फ Azam Khan के साथ है। तो Azam Khan के मुकाबले में अब कौन जीत पाएगा ये तो 10 मार्च के नतीजे होंगे। लेकिन फिलहाल यहाँ पर Azam Khan को हराना काफ़ी मुश्किल नज़र आ रहा है और ये बीजेपी के लिए भी किसी चुनौती से कम नहीं है।